असलाम लेकूम प्रोग्राम मेरी धर्ती मेरी दुने के साथ एक दफ़ा फिर से मैं आपकी होस नाजिया अक्रम अदब को बेसिकली इल्म का जेवर कहा जाता है और इल्म इनसान के एक्सपोजर को वसी करता है और इनसानी शौर को बलंड करता है फिर यही इनसानी शौर तेजीबों को जनम देता है और मौशरों को परवान चुड़ाता है और ऐसा करने में किताब का किरदार इंतहाई अहम है जब तक मौशरा में लोगों की किताब से दोस्ती रहती है वहां तरकी का सफ़र जारी रहता है जहां लोग किताब से दूर हो जाएं वहां मौशरा जहनी पस्मानदगी का शिकार हो जाता है और ये जहनी पसमानदगी फिर जिन्दगी के हर शोबे पर चा जाती है पाकिस्तान में गुजशता 20 साल के अर्से में लोग किताब से खासे दूर होते जा रहे हैं और अब ये आलम है कि किताब में तो छपती हैं लेकिन उन्हें पढ़ने वाला कोई भी नहीं होता लोगों की किताब से दूरी की क्या वज़ा है किताब की जगा इंटरनेट ने ले ली लोगों की मसरुफियाद बढ़ गई या फिर लोगों के इंटरस्ट में ही तबदीली आ गई है आखिर क्या वज़ुहात है कि लोग किताबों से दूर हो गए हैं आज हम इसी मौज़ू पर आप से बात करेंगे, आज के मौज़ू पर आप हमें अपनी राइ भी दे सकते हैं, लाइफ कॉल्स पर और लाइफ कॉल पर आप नंबर डायल कर सकते हैं, 04236308164 और जनाब इसी टॉपिक पर आज हम बात करेंगे, स्टूडियो में मौजूद ग वी हम किताब की जिसतर जितर हुआ था किताब से लोगो नोग दूरो गहाई, तो आप किताब के करीब हैं, मतलव कब से? मैं तो सबसे ज़्यादा करीब ही किताब के हूँ किताब मेरे करीब है इतना करीब है कि मेरी बीवी का गिला रहता है कि ये ज़्यादा नजदीक है मेरे मुझसे तुमारी नजदीक तो किताब जो है हमारा तो ओरना बिशना ही किताब है और आज से नहीं है, बहुत शुरू से है, मुझे याद है, नाजिया आपने बात की तो मुझे याद आगया कि मैं जब छोटा था तो मेरे फादर ताजिर थे, तो मुझे याद है कि मैं बड़ा जित करता था तो मेरे फादर ने जो मुख्तलिफ अखबार लगवा रखे थे कि जिस दिन बचे का सफ़ा आएगा उस दिन बच्चों का सफ़ा आएगा उस दिन वाला अखबार जो है वो आता था तो वो किताब की एक सूरत ही हुआ करती थी और जिसमें कहानिया पड़ते थे फिर तालीम तर्बियत और नौनेहाल और इस तरह के मैगजीन्स हैं उनसे हम बहुत परानी दोस्ती है अच्छा मैसी मतलब आजकल जो हमारे हाँ हालात हैं मतलब हम बच्चमन से जो सुनते आ रहे हैं मेरे भी एवन बच्चमन से किताब जो है वो इनसान का सबसे बेहतरीन साथी है तो इस साथी से हम क्यों दूर हो गया बिल्कु ठीक कह रही हैं आप आपकी बेहतरीन साथी है और आपकी तनहाइका साथी और आप देखेए के गोरा जो है उसकी तो मह Si고 किताब वहाकरती है वो लोग बीच पे आपको मिलेंगे वो आपको ट्रेंज में मिलेंगे महफरों में मिलेंगे और लोग जो है वो किताब पढ़ रहे होते हैं और से इस्तफादा कर रहे होते है हमारे यह यह चीज़ वो निजबतन कम है लकिन इसकी कई भुझषात है साड़े उनिस करोड माप की जगा है हमारी आबादी जो हो गई है तो लेकिन उसमें से 20% के लगभग जो आबादी है वो हमारा सरकारी फिगर कहता है कि वो पढ़े लिखे है तो आप समझिए कि 3-4 करोड आदबी जो है वो पढ़ा लिखा है फिर उसमेंसे आप एक ऐसे मलक में रह रहे हैं जिसमें आप देख रहे हैं कि लोगों को पेंशन्स नहीं मिल रही है लोग भूग से मर रहे हैं लोग खुदसोजियां कर रहे हैं तो एक परशंट दो परशंट तपका जो है अगर आप 19 करोड में से निकालें तो ये बमुश्किल पचास लाग, साट लाग की तादाद बनती होगी एक करोड लगा लिजए, एक करोड की आबादी ऐसी है जो साहिब सर्वत है जिसके पास अतना पैसा है कि वो अपनी जो दीगर जरूरियात हैं जिन्दगी की उनको पूरा करने के बाद किताब भी खरीद से अच्छा वसी मतलब हम जिस तरह आपके कहते हैं इस किस हद तक डिफरेंस है कि अगर हम नेट पे जाते हैं अच्छा मतलब आप देखें आप अनलाइन लाइब्रेरी बनी हैं आप उनमें जाएं कोई भी बुक निका ले रीडिंग कर ले कितना इंपॉर्टंट है कि एक बुक बाई करके उसको रीड करना और अगर मतलब आप ऑनलाइन रीड कर रहें उसमें क्या अर्डिफिल एक किताब के लिए दुरूस्त है कि नहीं है एक रुमेंटिक सवर्ट है लेकिन एक इंटिमेसी का इसाथ जो है वह आपको किताब बेरहद है एक इंडियन शायर एंग गुलजार उनने लिखा है कि इल्म के खजाने तो आगए हैं आपको नेट के जरीए भी बहुत सारी चीज हैं लेकिन उसके बावजूद किताब की सिंगनिफिकन्स जो है वहां पर मतलब कोई बिक लिख्या है तो वह किस हद तक बिकती है और वहां पे लोग खरीटे हैं लोग चाहे वह हैरी पोर्टर हो चाहे वो संजीदा अदब हो चाहे डैनियल स्टील हो चाहे ऑसकर वाइल हो चाहे शेक्सपियर हो आज भी विखते हैं, आज भी लोग लेते हैं, चाहे प्लिटिकल इशूस के ओपर, सोशल इशूस के ओपर किताबे हो तो मुझे मैं अभी भी समझता हूँ कि यह कहना कि किताब को इंटरनेट ने पीछे कर दिया है और एक सोर्स ओफ इंफरमेशन जो है, सोर्स ओफ नॉलेज जो है, उसने रिप्लेस कर दिया है वो एक निया सोर्स ओफ नॉलेज जरूर है, जो किताब के पैरलल चल रहा है लेकिन किताब न खरीदेने की वज़ा हमारे हाँ, वो मैं यह नहीं समझता कि सिर्फ इंटरनेट, हम मतले यह नहीं कह सकते, आ जुλα किताब पढ़ने वाले इंटरनेट पर शिफ्ट होग earn, जो किताब पढ़ने वाले उन treatment से कुए पारक नहीं पढ़ा एक निया सोर्स है, शिफ्ट जरूर हुए है, लेकिन किताब का जो तालुक है, किताब, बहुत सारी कॉपी राइट के इशूज होते हैं, बहुत सारी चीज़ हो सकता है, और आने वाले वक्त में आपको कॉपी राइट इस तरह का हो जाए कि जो किताब आपको मार्केट पे घडिताब के जाते हैं और बिकती है पर है उपकेमेट लगसे आपको हनी ह tentang बेЧто को बहुत जादा नहीं है लेकिन मिलियन्स में ऐसे कंपेर करें जूज हों तो बहुत कीमत नहीं पर टी बहुत है हमारे लिए नीष्सान में तो हम canned चागें और यहां पर अगर हम बाकिस्तान में देखें तो आपका चंद सौ रूपों में जो है निस्बतल कम है लेकिन इसको राजिया आपको देखना चाहिए अपने सिता पे नहीं देखना चाहिए आप तो बड़े पैसे लेती हैं यहां से आप तो खरीज सकती हैं लेकिन वो आदम आदमी जो खुसोसी कर रहा है वो आदमी जो बेरोजगारी का वो उसके लिए चंसो की किताब भी जो है शायद नहीं यकिन एक्समेंसिव है मैं आपके प्रोग्राम के और आपके चैनल की तवस्त से जरूर कहरा चाहूंगा कि हकूमत को चाहिए और अगर पंजाब हकूमत के लिए और दीगर किताबों के लिए जो आपका टेक्स है और सबसिडी जो है वो आपको देनी चाहिए पेपर के ओपर इसी तरीके से जो सरकार है वो भी बनाती है कि यह मेरे बच्चे हैं यह मेरा फ्यूचर है यह कल का पाकिस्तान है मुझे इसको क्या देना है मुझे अ जादा तादाद में छपेगी उतनी उसकी प्राइस भी तो आपको जो एकनॉमिकल यह भी यह भी एक फेक्टर उसका है यह भी एक फेक्टर उसका है और नाजरीन को बता दे कि यह हमें कॉल भी कर सकते हैं प्रोग्राम में कॉल करने के लिए नंबर है 042-36308164 यहां पे किताब से दोस्ती कब की खतम हुई अब तो मुबाइल और कंप्यूटर से सबकी गार्णी दोस्ती है जो कभी कभी भूले से लाइबरेरियों का रुख कर लिया करते थे अब उन्हें रीसर्च के लिए लाइबरेरी की मेंबर्शिप की जरूरत है और ना ही किताब की इतने सर्च इंजिन मौजूद है क्योंकि परेकर उनकी सर्च की गारी को बा-असानी खेंच सकते हैं तो फिर किताबों के सफ़ात में मगजब मारी से क्या हासिल तालीमी दारों में किताब मेले सजाने से किताब से महबत रखने वालों और वर्गरदानी करने वालों की तस्कीम का खुद सामान तो हो ही जाता है किताब को भी अपनी एहमियत का एहसास होता है कि बहरहाल जो किताब में हैं वो अब भी कंप्यूटर में नहीं इसलिए तो किताब मेले पर लोग जोक तर जोक किताबों की जियारत को हाजिर होते हैं लेकिन कितने किताब के शौक में आते हैं और कितने महस किताब बीनी के शौक में जो कभी किताबों में फूल रखा करते थे अब SMS पर ही इस्तफा करते हैं बड़े बड़े शायरों के बड़े बड़े दिवान छप तो गए लेकिन छुप से गए बाते और अफसाने तो अब सिर्फ अद्वी महफिलों में ही सुनाय जाते हैं और नौवल पढ़ने का वक्त सिर्फ इसके पास है जो अपने कमरे में कैद है या जिसके पास कमप्यूटर की सहूलत मयसर नहीं डाइजिस्ट पर सालों पढ़ी जाने वाली दास्ताने अब पांच सो एक साथ के सोप में दब करे रह गई हैं ताहम जिने पढ़ने की आदत है वो अब भी खूब पढ़ते हैं शायरी की किताबें या सरकारी अफसरों की बिक्ती हैं या उनकी जो मारूफ गुलुकारों के कंदे पर रखकर शेयर चलाते हैं अब तो नौ आमोस और नातजर्बाकार आशिक भी शायरी की किताब खरीदने के बजाए इंटरनेट से मौके की मुनास्बत से शेयर हासिल कर लेता है और इंटरनेट के जरिये ही फूल भी फेख देता है किताब लाइबरेरियों और किताब मेलों की जीनत जरूर है लेकिन किताब से वो कुर्बत और तालुक नहीं रहा और जो कौम किताब से तरके तालुक करती है शुरो आगही की मज़िल उससे दूर होती जाती है और तरक्की बहुत दूर जनाब बात हो रही है किताब से दूरी के हوाले से और इन दिनों तो ये हाल है कि स्टूडन्स कोर्स की किताबों को भी मझबूरनी पड़ते हैं और जहां तक बात है अद्ब औ्शायरी की गृतब पढ़ने की तो इस हावाले से किताबे खरीगते थे लेकिन अब किताबे बुक शॉप्स और स्टॉल्स पर पढ़े वालों की मुंतजरी रहती हैं लोग अद्ब शायरी से क्यों दूर हो गए हैं क्या मियारी अदब तकलीक नहीं हो रहा या पिर कोई और सबब है वसी हमारे साथ मौझूद है हम वसी से बा चब्दीली आती रहती है और मैं तो खेर इसको समझता हूं कि ग्रो करने का लफ मुझे नहीं आता लेकिन एक चब्दीली जो है आपके मिजाज में आती है आप जब जिन्दगी से आशना होते हैं और जिन्दगी आप पे अपने रास खोलती चले जाती है तो जिन्दगी क ये इशूस की वज़ा से आपकी जो चॉइस है वो भी बदलती चले जाती है रेडिंग के हवाले से एक जमाने में शायरी बहुत ज्यादा पसंद होती थी अभी भी बहुत जादा हॉन्ट करती थी फराज और परवीन और फैज फिर यह होता है कि जब आप अब जब से ये तरफ जादा चीज़ती है अच्छा वसी सारी मैं आपकी बात यहां पर काट्रू हमारे साथ एक कॉलर लाइन पर हैं हम उन से बात करते हैं हेलो असलाम लेकुम असलाम मैं बेल्कुल ठीक ठाक आप कैसी है फरीदा अजी फरीदा टॉपिक तो आपको पता ही है किताबों से दूरी है और वैसी हमेरे साथ मौजूद है क्या कहना चाहिएंगी मैं पहले तो असलाले कुम कहूंगी जी वालिक अफरीदा साहिबा कैसे आप जड़त जी अल्हम्दुलिल्ला माशाणला माशालला मुखतलिफ उसका नाम है है जी और यकिनन वह मुखतलिफ भी होगी बहुत मुझे यकीन है माशाणला तो आप ने किया किया कुछ हमें भी मशुरा देंगी हम क्या जरें ठीक है फरीदा बहुत बहुत शुक्री आपका अमरे प्रोग्राम में कॉल करने का वसी या आपकी बात के जवाब देते है जवाब देखिए ठीक कह रही है जो मकबूलियत है वो बिल्कुल ही उसका वो कैसे होती है कैसे लोगों में आपकी तहरीर या किसी की शक्सियत महभूब हो जाती है बेरे ख्याल में इसका कोई फॉर्मूला नहीं है लेकिन कुछ चीजे जो हमें समझ में आती है वो ही आती है कि जतने आप ओरिजिनल है जतना आप अपने काम से महभूब करते हैं और अपने काम को बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं चुकि हम देखते हैं कि हम तो खैर किस शुमार में हैं लेकिन हम देखते हैं जो दीगर हमारे शोरा हैं जो मभूभ शोरा हैं, या महभूभ लिखने वाले हैं, चाहे मंटो हैं, चाहे फ़ेयस, जाहे गालब हैं, चाहे मीर हैं, अगर लोग उनसे महँईर करते हैं तो महँईर करने की वजा है। और जब हम इस काम को थोड़ा बहुत समझने लगे हैं तो हम देखते हैं कि उनका काम वह वाकई इसपाय का है, उनकी तहरीर ही है, जिसके हम बेसिकली हगदार हैं, तो आप किस हद तक इस बात से सहमेद है कि मतलब ये लोग ठीक कहते हैं, और शोहरत ठीक है, अचानक ही मिलत होती है, ऐसा नहीं होता कि आप शौरत मिलने की सही वज़ा होती है, जो लोग वाके में मशूर हैं, मतलब आप मार्शाला इतने पॉपलर हैं, हमारी यंग जिनरेशन में भी और बाकी लोगों में भी, तो क्या आपने ये चीज अर्न की है, और देखिए मैं जिस नतीजे को और किसी खिलाडी को जरूर जबरदस्ती भीच सकते हैं खेलने के लिए, लेकिन आप किसी भी प्लेट फॉर्म पे किसी एंकर को, किसी शायर को, किसी कॉलॉप लिखने वाले को, किसी और उसको आप लोगों के उसमें महभूब नहीं बना सकते हैं, आप लॉब लाग किस जिस भी शुबे के लोगों, तो वो जिन लोगों को महभूबियत मिली है, जिन लोगों को मक्बूलियत मिली है, जिन लोगों को कुबूलियत मिली है, वो तो टॉप पे थे ही थे, और वो अपने काम में माहिर थे, उतनी बनियादी सलाहियतों की वज़ा से थे जो अल्ला ने लिकिन उनका वो रिस्पाइब नहीं आता विर्फे में जिसे हम कहते है नो उनकी वो रेटिंग नहीं आती है हम जिसे हम बात कर रहे थे कि अदब के लिहाज से और शायरी के लिखी जा रही है रीजन के आए के लोग बुक्स ने खरीद रहे, अच्छा देखे शायरी अभी भी हो रही है, अदब अभी भी लिखा जा रहा है, लेकिन उसका वो उसमें वो तासीर नहीं है, उसमें वो मतलब इंप्रेशन नहीं है, जो के पहले हुआ करता था, उसकी क्या वजाए, क्या व अदब का जो मामला है ना, वो थोड़ा सा मुख्तलिफ हुआ करता है, अदब एक नीम तारीख गोशे में या एक धुंदलके में जुटपटे में रखे हुए दूर एक दिये की मानिद है, जिसकी रोशनी जो है, जो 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 अंधेरा बढ़ता है, उसकी रोशनी जो पहलत चली जाती है ये बिल्लो गाने की तरह नहीं होता है कि आज आपने गाया और कल को आप स्टार है इसमें फर्क है मंटो को समझने के लिए आज के मंटो को समझने के लिए आज के गालिब को समझने के लिए आज के मीर को समझने के लिए आपको थोड़ा वक्त दरकार होगा और जिस तरह से उनके बुद्ध बनाया जा रहे हैं, जिस तरह से उनको पूजा जाता है, जिस तरह से अगर हम हिस्ट्री अगर देखें तो हमें सब के हलात कमों बेश एक जैसे ही मिलते हैं, तो इससे मिरे खाल में घबराना नहीं चाहिए, आज की जो सोशो पोलिटिकल और जो, जो जो यूटिकलिसम की और जो इस यूटियरियन सोसाइटी के जो मिसाइल है और जो इस के अपना अदब लिखा रहूगा लेकिन वो दर्याफ्त हो रहा है, और आजस्ता आजस्ता दर्याफ्त होगा तो, हमें तो इसे बिल्कुल मायूस नहीं हूँ, जूके एक चोट के यह बात करना चाहूँकिए हमारे हां अगर देखा जाए तो पहले यह होता था के लाइब्रेरी कल्शे बहुत आम था, मतब लोग लाइब्रेरी मेर घाना और लोग तरास्ते रहते थे हैं, यह हमें मेमबर्शिब अधर अगर जगें फिल हो जाती थी और लोग जा के लोग बकाइदा वह एक कल्चर बहुत आम था कि उन्होंने जा ना उन्होंने एक पर्टिकलर टाइम सेट किया हूए उन्होंने लाइबरेरी में जाना है और किताब पढ़नी और यह तक यह भी होता था के पहले छोटी चोटी बुक्स रखी होती थी और बहुत नॉर्मल पैसों में बहुत अराम से वो दस्तियाब होती थी लेकिन अब आपका क्या ख्याल है कि क्यों ये ट्रेनर खतम होगे अब उन किताबों की जगार शायद सीडीज ने ले लिए या आपको बाकी हर चीज आप मिल जाएगी लेकिन आ रहतात पजीर माशरा होता है नीचे की तरफ गरता हुआ माशरा होता है उसमें से यही चीज़ें जो है उट जाती है जब इंतहा पसंदी आती है जब मजभी जनूनियत आती है और इंतहा बज़र्दी से विजबात की नहीं कि मजभी इंतहा पसंदी आती है हमारा अलमिया यह है कि हमारे यहां, जो निबरल होग लिबरल है,ो भी इनताह पसंद है। जब भी इस तरह के माशरे में मसाइल आते हैं तो सबसे पहले इम्म वटब ज सके कर प्रोश can değildi在 around tea प्र आपका रुड़ में सबके चीजू का प्र आता चाता है। हमारे लोग पुश टू, कमपेल टू, के वो इस चीजों से दूर हो जाएं, वरना वो उतने ही, मैंने आप से बताया ना, कि आज भी आप गाउम में चले जाएए, उनको पूरा बुल्ले शाह जो है, वो जबानी याद होगा, वारिश शाह जो है, कुरान मजीद के बाद, प पूरा उससे वियर नहीं है, कि वो एक रूमेंटिक दास्तान है, जो पंजाब का सोशो कल्चरल जो सारा जो तारीख है, वो आपको वारिश शाह की उसके अंदर मिलती है, तो आज भी मैं समझता हूं कि हमारी कौम, हमारे लोग, खुबसूरत लोग है, इल्म औ अदब से म इनके हुकूक से आजना देगा, अच्छा, यहाँ पे एक दफ़ा फिर से वैसी जो है, वक्त हो गया है ब्रेक का, और जब हम ब्रेक से वापिस आएंगे, तो फिर हम आपे कुछ सुनेंगे, शुरूर। सुलर्ब्र डायन पर मौझूद हैं और जो खुबसौन हैं हमारे साथ सोफिया मौझूद है, जो के एक कॉलम राइटर भी हैं, इसके यलावा शायर भी है, जी सोफिया, असलामलेकूं हुआ अप अच्छा, वालेकून है, प्रोग्रम आप देख रहेंगे, क्या कहना करें तो इतनी इनकी हमाजहत शक्सियत है और इन्हों ने सभी असनाफ सखन में सखना आजमाई की है और जहां तक इनकी तखलीकी प्यास का तालुक है तो वो ऐसी ऐसी नहीं है कि जो चंद एक असनाफ में जोरा आजमाई करकर उसको कोई इसके बुजने के इमकान हो जो वो एक शायद ये खुद भी उस बात से नाशना हो कि ये नई नसल जो करीबन अर्दू अदब से ला तालुक सी होती जा रही थी ये उसके और रुज पसंदी के तरमयान यानि यू कहा जाए कि जदीदियत और कदीम रवायत पसंदी के दरमियान इनकी शक्सियत एक ब्रिज बन कर सामने आई है और मैं ये समझती हूँ कि इनके जो ख्याल है वो पेराहन बदल कर कभी ड्रामे की सूरत में सामने आते हैं और कभी तख्लीकी सूरत इनकी शायरी में और इनकी सामने आती है लेकिन जो बात हावी है वो इनकी शायरी है जो सरता पास शायर है और हमावक्त ये तख्लीकी कैफियतों में डूबे रहते हैं तैंक यू सोफिया तैंक यू बेरी मच्च जी, सोफिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपका, हमारे प्रोग्राम में कॉल करने का, और वसी के बारे में हमें बहुत सारी बाते बताने का जी, वसी, काफी तारीफें आपकी हो गई है अच्छा वैसी हम अगर बात करें कि हमारे हां मतलब बुक की जो मतलब कह सकने जिसरा आप भी कहरें किसी हद तक डाउनफॉल है बुक रीडिंग में तो इसमें आप क्या समझते हैं कि पबिशर्स जो हैं मायशी मसायल आते हैं वो जिन्दगी की सबसे बड़ी हकीकत हुआ करते हैं और जो आदमी बिजनस करता है जो बिजनस के लिए पैसा लगाता है वो सोशल सर्विस के लिए तो नहीं कर सकता है और यही वज़ा होती है कि इस किसम के जो मुम्लिकत की फला के लिए जितने भी शोबे हुआ करते हैं उसके अंदर जो सरकार जो स्टेट हुआ करती है वो अपना किरदार जो है वो अदा करती है चाहे वो शोबे टेब हो आपकी कौम की सिहत का मामला हो चाहे वो कौम की जहनी और जिसमानी नशोनुमा का मामला हो चाहे वो कौम की रुहानी नशोनुमा का मामला हो यही वजा है कि फिर आप सबसिडीज देते हैं और आप इंकरेच करते हैं आप इतना उसमें इतना मारिजन बढ़ा देते हैं आदमी जो है वो आता है, बिजनस करना चाहता है और उसके पाथ इतना पैसा होता है ज्यादा स्यादा किताबें भीछापे अस पूरे मामले को उसकी फिजिबिलिटी ऐसlegen फिर बन जाती है कि लोगों को सूट करती है और फ्राइविट सेक्टर भी आता है सरकारी सेक्टर जो है वो भी आता है लेकि मैंने आपको बताया ना देखें आप जो बात करी ना लोगों ये दो चीज़े हैं किताब कर ना बिकना एक बात जो ग्राउंड रियलिटी है लेकिन उसका इस जो एक डॉलर से कम कमाती है पच्छी सो रुपए में अगर हम सब जानते हैं तो अगर हम हिस्ट्री अगर हम देखें तो जिसरा इकबाल की भी अगर हम में साल लेते हैं बहुत सारे यॉर्पन कांट्री में भी जो थे राइटर्स उन्होंने अपनी राइटिंग से वो लि है लेकिन कुछ बेतरी आ सकती है लेकिए पूरी दुनिया में सियासत जो है वो बुनियादी तोर पे इनकलाब लाया करती है अलबता जो आपके थिंकर्स होते हैं आपके फिलोसोफर्स होते हैं आपके जो लिखने वाले होते हैं शायर और अदीब होते हैं वो उसकी उस इ रसुल ल्ला सरकार दौालम जैसी शक्सियत जो है जो जिनके ओपर कुरान उतरता है और उसके अलावा उनकी जो आप आदिस देखिये और उनकी जो आप गुफ्तगू देखिये वो आला पाये का अदब है ऐसी शक्सियत हो या ऐसे लोग हो जो ख़दीब भी हो और साथ पर अमली सीयसे में भी आना चाहें बन्यादी तब्दीली जो है वो सीयसे लायक्ती है लेकिन एक रहनुमाई जarms जो है वो जरूर फराहम करते हैं मुझे लगता है कि हमारे आब फिर यह जदीत तब् Dallas ओंव जाती है अब जैसी मीडिया पही बहुत सारा काम जो है आपके तिं करनी चाहिए जिससे सुसाइटी में चेंज आ सके जिससे सुसाइटी में अवेरनस जो है वो बढ़ सके अच्छा वसी अदब अगर हम उज्जिली मतलब की जदीद तब्दीलिया है अख़ार आपका टेलेविजिन ये जदी तब्दीलिया है और बन्याई तरप ये जदीद ह अड़िवान उर्दू है वो भी सही तरीके से नहीं आती है तो अदब का नाम किया सिर्फ वो मुश्किल मुश्किल शायद हमारे जो आजकल की जनरेशन के दिमागों में कि अगर आप अदब का लफ इस्तमाल कर रहे हैं तो वो एक कोई बहुत ही मुश्किल किसम की किताब के चाहिए नहीं और देखिए हुआ यह है कि अब हमें लगता है मिसाल कि अब हम गालिप पढ़ते हैं तो उस वक्त जो सरकार की जुबान थी मुगल पीरियड में जो मुगल की जुबान थे मुगलों की सरकारी जुबान थी वह फारसी थी अब आप समझेए कि एक आम आदमी दिफ्तरी जुबान जो है वो फारसी जुबान थी जितनी अर्दू इस वक्त बोली जाती है इससे ज्यादा सहल और इससे ज्यादा आसान थी वो उस वक्त के लोगों के लिए अब चुके फारसी हमारे हैं से कट चुकी है संसिक्रिट कट चुकी है हिंदी कट चुकी है और हमें फार्सी आमेजिश की वज़ा से हमें लगता है कि यार ये तो बड़े भारी अलफाज हैं लेकिन बारी अलफाज इसलिए हैं कि हमारे आप फार्सी का इहतमाम नहीं होता है वरना आज भी जो सादा अर्दू में शायरी होती है देखिए बड़े आदर्श के लिए बड़ी बात ब?, बड़ा खयाल बयान करने के लिए, गहरा खयाल बयान करने के लिए मुष्किल अलफाज का चुनाव जरूरी नहीं है उसके ये साधा लख जह है यहां पर मतलब मुश्किल मुश्किल पहुए है नि मैंना आपको बजा बता हैं कि जब आप इनकी तरुख देखते हैं आप देखें यही जो प्राप्लम है यह हमें बुल्ले शाह में नजर नहीं आती है इसलिए के 1.500.000 साल पुरानी जुबांशंचें है बंजाबी सबस्किल मुशा बुल्यजी को कर रहे हैं आगर हम देखें अगर हम देखेंचे तो सफयाना कलाम बहुत जी जी आम था उस वक्ड भी बुल्ले शाह को तो मुलाओं ने वाजबलकतल करार दे दिया था ठीक है तो उस वक्ड भी बुल्ले शाह मैंने आपको बताना है जासे आपको मिशाल दी थी ये बात भी इसी पर साबित आती है कि अदब जो है वो थोड़ा टेक्स टाइम ये थोड़ा वक्त लेता है एक दूसरे शायद ये बिलकुल आम आदमी के लिए होता भी नहीं है आम आदमी से मेरी बुरा दी है कि जब उसकी जहनी सता जो है वो अपने अप्तदाई मराहिल में है जब वो ग्रो करता है और आगे बढ़ता है तो फिर उसको भी यहीं इनी के ख्यालात में जाके पना लेनी पड़ेगी लेकिन ये उन लोगों के लिए है जो आपकी पॉलिसी सेट कर रहे होते हैं जो आपकी जहनी रहनुमाई कर रहे होते हैं जो आपको जो आपके लिए रोशनी का मिनार होते हैं उनको बन्यादी तोर पे अदब जो है और निटर जो है वो रोशनी की सप्लाई जो है वो नूर की सप्लाई दे रहा होता है जो आम आदमी को फिर आगे उनके लिए रहा होता है वसी आपकी हर बार जो है वैसे जातर मतलब मैं जो अनालिसस कर रही हूं इशारा करती है कि शायद कहीं बहुत बड़ा लापस है हमारी गर्वर्मेंट के और नेशन के बीच में तो जादा आप रिस्पॉंसिबल गर्वर्मेंट को ठहराते हैं इस चीज़ का देखिए दोनों है कोई भी ऐसी टाली जो है वो दोनों हाथों से बच्चती है खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली जिसको खुद अपनी हालत बदलने का ख्याल नहीं आता है यह कुरान कहता है और कुरान को फिर शेर की सूरत में अधाला गया है और कुरान से जादा अफाकी और कुरान से जादा इनसानी नफसियात और इनसानी सियासाद और इनसानी इसरार और रुमूस को समझने वाला कोई नहीं हो सकता है जिसनी नेचर बनाई है वो यह कहता है तो दोनों का है कहा गया है कि तुम बरे हुक्मरानों को मत चुनो वर इसमें हमारे लोग भी कुसूरवार हैं, लेकिन जिएदा कुसूरवार जो है, वो इस कौम के हुक्मरानों को समझता हूँ. चाहे वो आमिर आए हैं, उन्होंने भी कभी सिरिस्ली नहीं लिया, चाहे वो आपके सियास्टदान आए हैं. वो आमिरों की एक शकल आई है लबाज बदल के बेज बदल के वो आगए है और शायद वो आमिरों से बत्तर थे इसका मटलब ये नहीं ये कि जमूर्यट न हुनी चाहिए लेकिन बहरாल जो स्यासिदान आये हैं इस वक्त तक भी वो आमिरों से बत्तर सियासित्दान है अर्दू आप बात चुके अर्दू की हो रही है जबान की हो रही है एक मैसे जो इस से हट के एक बात कह दूँ अर्दू जुबान का 73 के आईन में कहा गया है कि अर्दू जुबान जो है वो इस मुल्क की दस्तूरी जुबान होगी इस मुल्क के दफ्टरे की जुबान होगी इस मुल्क के तुलबा की जुबान होगी अर्दू जुबान को नाफिज ना करने का मतलब जो है वो एक बुनियादी साज़िश के तहत है आपकी जो सोशल इलीट है जो आपकी इस्टैबलिश्मेंट है जो आपकी जुडिशरी है जो आपका विरोक्रेसी है जो एक परशंट दो परशंट है जिसने यहां सकूलों में पढ़ना ही नहीं है जो बाहर से पढ़के आते हैं और जिनके लिए अंग्रेजी जो है वो उसी में कुफ्तिरी जबान है और उसी भी वो करते हैं बिसाल के तो पर आप बिलावल जड़ारी को देख लीजिए वो आपके तल के होने वाले हुक्मरान है और उनको अर्दू नहीं आती है तो यह इस से जावस्तित क्या है एक बहुत बेशने वाले का बच्चा जो है वो आपको सीएस में नजर आएगा वो आपको एक आला बिरुक्रिसी में नजर आएगा और वो पॉलिसीयां बनाएगा तो यह उस साज़िश का हिस्सा है यह भी तो एक हाल है कि लोग लिटरिली मतलब अगर अर्दू बोल रहे हैं तो थो लोग ऐसा नहीं महसूस करते एक बात दूसरी बात है कि आप ठीक कह रही है क्यों इसलिए कि जो भी हुकमरान तबके की जुबान हुआ करती है जो भी इलीट तबके की जुबान हुआ करती है कहीं न कहीं आप और आम आदमी जो है वो उससे इंस्पायर होता है वो उससे इ मुझे आप सब्सक्राइब है। जो अग्रेजी जुबान को उस पर नाफिज रखना चाहता है जो अर्दू से अर्दू जुबान के नाफिज होने से खौफ जदा है बेकल से अच्छा बड़ी सारी मोटी मोटी बाते भी हो गए अच्छा आप बताएं वसी आपका फेवरिट शाय कौन है मेरा फेवरिट शाय है अपने लाओं मैं कभी भी इतना खुद पसंद नहीं रहा कि आप मैं खुद अपने आपका फेवरिट हूं और हमें तो गिले ही रहते हैं अपने आप से अपने काम से लेकिन गालिब मुझे बहुत पसंद है गालिब और मीर दोश हो रहा है कौन सा एसे शेयर जो आपको बहुत पसंद है गालिब का या बेशमार शेयर है गालिब का तो हम भी वो बंदगी में भी वो आजादा और खुद भी है कि हम उल्टे फिर आए दरे काबा अगर वा ना हुआ अब चुके फार्जी अमैजी शेफिर आप कहेंगी मैं आपको स इसने मुझे उठा दिया कि अच्छा ऐसे तो मैं खाली चाहिए तो गालिब कि शायरी मतलब बिलकुल आला पाइट कि शायरी अच्छा अपनी और साथा सुना कुछ आपको अपनी शायरी में से कोई जो सबसे बेस्ट है आपको लगता है कि आज तक इससे बेतर आपने लि हैं और उसमें बेहतरी की गुझाईश आपको लगती है तो बेस्ट की तो स्टिल सर्चिंग फॉर बेस्ट अभी उसकी खोज में है और लेकिन मैं आपको एक ताजा जो चीज़ है वो जरूर सना देता हूं आपको मैं शायर हूं तो अकसर लोग मुझे से पूछते हैं इन हसी असरार के बारे असरार के बारे बताएं तो भला क्या है महबत आखरिश है क्या अबादत आखरिश है क्या वसी मैं सबसे कहता हूं किसी प्यासे को अपने हिस्से का पानी पिलाना भी महबत है अबादत है किसी प्यासे को अपने हिसे का पानी पिलाना भी महबत है अबादत है भवर में डूपते को साहिलों तक लेके जाना भी महबत है अबादत है कहीं हम राज सारे खोल सकते हो मगर फिर भी किसी की बेबसी को देखकर खामोश रह जाना महबत है अबादत है हो दिल में दर्द वीरानी मगर फिर भी किसी के वास्ते जबरन ही होटों पर हसी लाना, जबरदस्ती ही मुसकाना, महबत है, अबादत है कहीं बारिश में सहमें भीकते बिल्ली के बच्चे को, जरासी देर को घर लेके आना भी महबत है, अबादत है कोई चॡ़िया जो कमरे में भठकती आन निकली हो तो उस चॡ़िया को पंखे बंद करके रास्ता बाहर का दिखलाना मुहबत है, वादत है के मीठा बोल, मीठी बात, मीठे लवज सब क्या है मुहबत है, वादत है, वादत है कमाल की शाईरी है आपकी वसी और आखर में प्रोग्राम का वक्त तो अनपॉर्टनेटली खतम हो गया जबके हम बातों किसलब बहुत साथ जारी रखना चाहते थे क्या मेसेज देना चाहेंगे अपने फैन्स को और अपने जो भी देखने वाले होगे अग्रेजी का एक महावरा है गिफ चायल्ड अबुक बच्चे को किताब दीजिए आज आप अपने बच्चे को किताब दीजिए आपके मुल्क से कलाशन कोव जो है आपके मुल्क से खुदकुश बंबार्टमेंट जो है आपके मुल्क से तशद्द जो है आपके मुल्क से इंतहा पसंदी, चाहे वो लिबरल हो, चाहे वो मजभी हो, किसी भी तरह की इंतहा पसंदी जो है, वो तब ही खत्म हो सकती है, जब आप एक एक पाकिस्तानी बच्चे के हाथ में किताब खाएंगे। और नायर जो लिखने वाले उनके बारे, उनको क्या कहना चाहेंगे। देखे, जो हमसे जूनियर है, यही कहना चाहेंगे, कि अगर आप जतना ज़्याता से जदापढ कामेभी का, अची तह्रीर को बहतर बनाने का यह इनका, जतना आप पढ़ेंगे जिन्दगी को अपनी तजरुबें से, अपने मुशाहिदें से, और दूसरों के तजरुबे और मुशाइदे से जो किताबों की शक्ल में आपके सामने होता है जितना जिन्दगी को समझेंगे उतना आपके काम में निखारा आएगा There is no shortcut to success or good writing of a good poetry बार कुल सही का वसीन है और बहुत बहुत शुक्रिया वसी आपका हमारे प्रोग्राम में आने का I am really thankful to you नाजरीन प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है फिर आजरे होंगे नई बातों के साथ नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए लाप आपस